तो आइए class twelve biology lesson number eleven के तहत आज का एक टॉपिक हम लोग पढ़ने के लिए जा रहे हैं, जिसका नाम है प्लाज्मिड क्या है, इसके लिए और इसका गुण क्या है और इसका उपयोग क्या है और इसके प्रकार कितने हैं। यानी आज प्लाज्मिड के बारे में हम लोग विस्तार रूप से अध्ययन करेंगे। तो समझिए प्लाज्मिड का हम लोग यूज कहाँ करते हैं, एक बार फिर मैं बताता हूँ कि पहले तो ये बात जानिएगा कि प्लाज्मिड जो होता है वाहक के रूप में कार्य करता है। यानी वाहक का मतलब होता है कि अगर एक कोई जीव है, इसके अंदर एक केंद्रक है और ये भी एक कोई जीव है, इसके अंदर केंद्रक है, इसके अंदर जीन को डालना है, यहाँ से जीन को निकालना है, तो जहाँ से जीन से निकालेंगे इस जीन को निकाले और ला करके हम लोग वाहक से जोड़ देते हैं और फिर इस ये वाहक इस जीन को लेकर यहाँ पर चला जाता है। तो इसी प्लाज्मिड की हम चर्चा करेंगे। आपसे कोई पूछे प्लाज्मिड क्या है, तो आप कहेंगे कि प्लाज्मिड जीवाणुओं में पाए जाने वाला एक अतिरिक्त गुणसूत्रीय अनुवांशिक पदार्थ होता है। तो चलिए भाई कहेंगे प्लाज्मिड जीवाणुओं में पाए जाने वाला एक अतिरिक्त, तो प्लाज्मिड के बारे में हम लोग देखना चाहते हैं। एक बार और देखिए ध्यान से, कहेंगे कि प्लाज्मिड जीवाणुओं में पाए जाने वाला एक अतिरिक्त गुणसूत्रीय अनुवांशिक पदार्थ होता है। याद करो, माने जो प्लाज्मिड होता है जीवाणुओं में पाए जाने वाला एक अतिरिक्त गुणसूत्रीय अनुवांशिक पदार्थ होता है। यह मुख्य गुणसूत्र से छोटा होता है, यानी जो मनुष्य का गुणसूत्र होता है वास्तव में उससे ये क्या होता है, छोटा होता है। ये मुख्य गुणसूत्र से छोटा होता है। इसमें स्वतः द्विगुणन की क्षमता होती है, यानी आप अपने आप ये विभाजित हो सकता है। यह प्राय सभी जीवाणु कोशिकाओं में पाया जाता है, यानी जो आपका प्लाज्मिड होता है लगभग सभी जीवाणु कोशिकाओं में पाया जाता है। अच्छा, जीवाणु के अतिरिक्त यह कवक में भी जो ईस्ट होता है, ईस्ट में भी आपके प्लाज्मिड उपस्थित होता है तथा मटर के अपरिपक्व कोशिकाओं में भी कोशिकाओं में भी पाया जाता है। जो मटर के अपरिपक्व कोशिकाएं होते हैं उसके उसके अंदर भी क्या होता है, पाया जाता है। और भी कह सकते हैं कि जो प्लाज्मिड होता है, आप यहाँ से और कुछ बता सकते हैं कि जो प्लाज्मिड जीवाणु के अतिरिक्त डीएनए के स्वतः इकाइयाँ होता है, माने डीएनए में ये पाया जाता है प्लाज्मिड। याद रखेंगे जो मुख्य गुणसूत्रीय डीएनए से अलग स्वतंत्र रूप से विभाजित होने की क्षमता रखता है, माने जो मुख्य गुणसूत्र होता है उससे थोड़ा सा अलग होता है। ये जीन अभियांत्रिकी में, ये जीन याद करो, ये जीन अभियांत्रिकी में सबसे प्रयोग किए जाने वाला वाहक है। सबसे अधिक उपयोग किए जाने वाला प्लाज्मिड वाहक पीबी पी बी आर तीन सौ बाईस है। यानी अगर आपसे कोई पूछे कि जीन अभियांत्रिकी में सबसे अधिक वाहक के रूप में किसका प्रयोग करते हैं तो आप कहेंगे प्लाज्मिड का ही सबसे अधिक उपयोग किया जाता है। और दूसरा बात है कि प्लाज्मिड के का का गुण होते हैं, प्लाज्मिड के गुण के बारे में अगर कोई पूछे तो क्या कहेंगे। पहला आप कहेंगे बाबू कि इनमें स्वतंत्र रूप से प्रतिकृतियन की क्षमता भी होती है। प्रतिकृतियन का मतलब होता है कि ये एक, जैसे मान लो एक कोई वाहक है, ये प्लाज्मिड है, ये कई प्लाज्मिड में बदल जाता है इस तरीके से। तो इसी को प्रतिकृतियन कहते हैं कि एक जो प्लाज्मिड है वह बहुत अधिक प्लाज्मिड में बदल जाता है। दूसरा ये कहना है आपको कि स्वतंत्र रूप से वंशागत होता है, यानी ये एक वंश से दूसरे वंश में जाता है, यानी माता पिता से उसके संतान में स्वतः ही जाता रहता है, ये भी बता सकते हैं। तो एक दो तीसरा का देख सकते हैं, इन पर प्रतिजैविक प्रतिरोधक जीन स्थित होते हैं। प्रतिजैविक और प्रतिरोधक जो जिसका विरोध कर सके, सूक्ष्म जीवों का विरोध कर सके, सूक्ष्म जीवों को शरीर के अंदर जाने से रोक, रोक सके, उसके भी जीन इस प्लाज्मिड के ऊपर पाए जाते हैं। और क्या कह सकते हैं कि प्लाज्मिड पोषक के मुख्य गुण सूत्र से पृथक रहकर द्विगुणन करता है। प्लाज्मिड जो है पोषक के, जो पोषक होता है, पोषक के मुख्य गुण सूत्र से पृथक रहकर द्विगुणन करता है। द्विगुणन का मतलब विभाजित करता है। तो अगर प्लाज्मिड पूछे, इसका गुण पूछे, तो कोई आपको दिक्कत नहीं होना चाहिए। चार गुण तो एकदम आपको याद हो जाना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है, बस थोड़ा थोड़ा बात याद रखेंगे। चलिए अब जो हमारी बात आती है कि आखिर प्लाज्मिड का उपयोगिता कहाँ होता है, प्लाज्मिड का उपयोगिता हम कहाँ करते हैं, तो कहाँ करते हैं यार? पहले तो कहेंगे प्लाज्मिड की उपयोगिता आणविक जैव वैज्ञानिकों के लिए होती है, आणविक जैव वैज्ञानिकों के लिए होती है, क्योंकि ये तो थोड़ा सा एक बात बता दें कि कोई पूछे कि आणविक जैव वैज्ञानिक या आणविक जैव विज्ञान क्या होता है, तो सुनिएगा ध्यान से कि जब रोगों को उपचार के लिए जैव तकनीक का प्रयोग किया जाता है तो उसी को आणविक जैव विज्ञान कहते हैं। सुनिए ध्यान से, हमने ये कहा कि जब रोगों के उपचार के लिए, रोगों के उपचार के लिए जैव प्रौद्योगिकी या जैव तकनीक का प्रयोग किया जाता है तो इसे आणविक जैव विज्ञान कहते हैं। खैर, तो आप सुनिए, प्लाज्मिड का उपयोगिता आणविक जैव विज्ञान के लिए होता है क्योंकि ये वैज्ञानिक इनके अनुवांशिक वाहक के रूप में प्रयोग करके ऐच्छिक जीन को कोशिकाओं में प्रवेश कराकर उनके वृद्धि को कर सकते हैं।
यानी कहने का मतलब है कि जो आणविक जैव विज्ञान होता है, रोगों के उपचार में इसका प्लाज्मिड का बहुत अधिक उपयोग किया जाता है। जब प्लाज्मिड में ऐच्छिक जीन प्रविष्ट की जाती है तथा ये रूपांतरित प्लाज्मिड पोषद जीवाणु कोशिकाओं में रख दिए जाते हैं तो प्लाज्मिड तथा इनके जीन पूर्ण जीवाणु को उसी संख्या के, उसी जनसंख्या के साथ द्विगुणन होने लगता है जिनका जिनका अवतरण पूर्वज पोषक कोशिकाओं से हुआ है। यदि जीन ऐसे प्रोटीन कोड प्रोटीन को कोड करें जैसे मानव थायराइड उत्प्रेरक hormones T S T S का यही नाम होता है, ऐसे प्रोटीन जीवाणु के अंदर जमा हो जाते हैं जहाँ से उसे काट कर निकाल <clears throat> निकाला जा सकता है। एशेरिचिया कोलाई में ऐसे 20 प्लाज्मिड रखे जा सकते हैं, अतः एक समय में 20 टी एस एच जीनों को रखा जा सकता है तथा ये सभी जीन मिलकर एक जीन की तुलना में इस हार्मोन्स को बीस गुना अधिक मात्रा उत्पन्न करते हैं। माने कुल आपको एक बात फिर बताते हैं कि प्लाज्मिड का उपयोगिता आणविक जैव विज्ञान के अंतर्गत होता है, यानी इसमें अगर रोगों को उपचार करना है तो अगर कोई जीन शरीर के अंदर खराब हो गया है तो उस जीन के जगह पर जो वैज्ञानिक लोग होते हैं नए जीन को डाल देते हैं। जैसे मान लो कि मानव मानव के अंदर इंसुलिन की कमी हो गई है, जो जीन इंसुलिन बनाता है उसकी कमी हो गई है, तो मानव जो होते हैं दूसरे जीन को प्लाज्मिड के साथ जोड़ करके उसके बाद से उस व्यक्ति के अंदर भेज देते हैं और फिर जब व्यक्ति के अंदर वह जाता है जीन तो इंसुलिन की मात्रा बढ़ा देना है, बढ़ा देता है, यानी इंसुलिन अधिक मात्रा में बनने लगता है और फिर उस व्यक्ति को इस रोग से मुक्ति मिल जाती है। तो इस तरीके से ये प्लाज्मिड का जब भी उपयोग करेगा, एकदम संक्षिप्त में याद रखिएगा कि कोई भी व्यक्ति है उसको कोई रोग हुआ है, उसके जीन खराब हो गए हैं, तो प्लाज्मिड के अंदर किसी अच्छे जीन को डाल करके फिर उस व्यक्ति के अंदर डाल दिया जाता है, जिससे उस व्यक्ति को रोगों से मुक्ति मिल जाती है। तो एक बात और याद रखेंगे कि प्लाज्मिड शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम लेडरबर्ग, प्लाज्मिड शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम लेडरबर्ग नामक वैज्ञानिक ने उन्नीस सौ बावन ईस्वी में किया था। तो जब भी प्लाज्मिड शब्द का प्रयोग पूछे तो प्लाज्मिड शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम लेडरबर्ग नामक वैज्ञानिक ने उन्नीस सौ बावन ईस्वी में किया था। ठीक है,
अब जो दूसरा प्लाज्मिड है वो है प्रतिरोधी प्लाज्मिड।
तो अब हम लोग प्लाज्मिड के प्रकार के बारे में जा रहे हैं देखने के लिए। तो अगर कहीं पूछे प्लाज्मिड कितने प्रकार के होते हैं तो आपका सिंपल सा उत्तर होगा सर कि कार्य के आधार पर प्लाज्मिड को पांच प्रकार के होते हैं या पांच भागों में इसको बांटा गया है। यानी कार्य के आधार पर जो प्लाज्मिड होते हैं हम उसको पांच भागों में बांट देते हैं। पहला आपका है एफ यानी फर्टिलिटी प्लाज्मिड, दूसरा है प्रतिरोधी प्लाज्मिड, तीसरा है कोल प्लाज्मिड, चौथा है अपक्षयी प्लाज्मिड और पांचवा है वायरलेंस प्लाज्मिड। तो जब भी आपसे कोई पूछे प्लाज्मिड कितने प्रकार के होते हैं आराम से एकदम बताना है कि प्लाज्मिड पांच प्रकार के होते हैं। पहला एफ प्लाज्मिड, दूसरा प्रतिरोधी प्लाज्मिड, तीसरा कोल प्लाज्मिड और चौथा <clears throat> अपक्षयी प्लाज्मिड और पांचवा है वायरलेंस प्लाज्मिड। ठीक है, अब बारी बारी से सब प्लाज्मिड को हम लोग देखने के लिए जा तो आओ चलो, जो प्रतिजैविक हम लोग पढ़ रहे थे, प्रतिजैविक के प्रकार में जो पहला प्रतिजैविक है इसका नाम है एफ या फर्टिलिटी प्लाज्मिड। ये प्लाज्मिड का पहला भाग है। अच्छा, इस प्लाज्मिड को देखो, यह प्लाज्मिड संयुग्मन के लिए जिम्मेदार होता है। संयुग्मन का मतलब होता है कि अगर एक डीएनए है और किसी दूसरे डीएनए के साथ जोड़ना है तो इस अच्छे तरीके से जो जोड़ने का कार्य करता है उसका नाम है एफ प्लाज्मिड, यानी फर्टिलिटी प्लाज्मिड। फर्टिलिटी का मतलब होता है जोड़ना। तो ऐसे प्लाज्मिड जो दो डीएनए को क्या करता है, जोड़ने का कार्य करता है, तो उसे कहते हैं एफ प्लाज्मिड। उसके बाद से आपका है प्रतिरोधी प्लाज्मिड। अब देखिए, ये ऐसा प्लाज्मिड, अच्छा प्लाज्मिड का या जीन का ये बात होता है, यह ऐसा प्लाज्मिड होता है जो प्रतिजैविक विरोध उत्पन्न करता है। प्रतिजैविक, अब देखो यहाँ पर मैं थोड़ा सा बता देता हूँ कि प्रतिजैविक को एंटीबायोटिक कहते हैं अंग्रेजी में, थोड़ा सा समझ लीजिए, एंटीबायोटिक। तो आप कहेंगे ना कि प्रतिजैविक वे पदार्थ होते हैं, प्रतिजैविक वे पदार्थ होते हैं जो शरीर में आने वाले, जो शरीर में आने वाले हानिकारक सूक्ष्मजीवों को नष्ट कर देते हैं और हमें रोगों से बचाते हैं। मैंने क्या बोला कि प्रतिजैविक, प्रतिजैविक वे होते हैं जो हमारे शरीर के अंदर, जैसे मान लो शरीर है, शरीर के अंदर जो भी हानिकारक सूक्ष्म जीव आते हैं, जो हमारे अंदर रोग उत्पन्न करने वाले होते हैं, उसको नष्ट कर देते हैं। तो ऐसे पदार्थ को, ऐसे रसायन को हम लोग प्रतिजैविक कहते हैं। तो प्रतिरोधी प्लाज्मिड का मतलब होता है ऐसा प्लाज्मिड होता है जो प्रतिजैविक का ही विरोध उत्पन्न करता है, प्रतिजैविक को नहीं चाहता है कि हमारे शरीर के अंदर रहे, उसका विरोध करता है। उसके बाद से कोल प्लाज्मिड तीसरा आपका है। तो आप कहेंगे कोल प्लाज्मिड में इसमें ऐसा जीन होता है, जीन का मतलब इस प्लाज्मिड में ऐसा जीन होता है जो प्रोटीन का कोड करता है जो दूसरे बैक्टीरिया को ख़त्म कर देता है। यानी हानिकारक जो, <coughs> जो सूक्ष्म बैक्टीरिया होते हैं जब हमारे शरीर के अंदर आते हैं तो एक प्रकार के अच्छे अच्छे प्रोटीन का निर्माण करता है ये प्लाज्मिड, और फिर वह सूक्ष्म जीव नष्ट हो जाते हैं। उसके बाद से अपक्षयी प्लाज्मिड। अपक्षयी प्लाज्मिड में कहेंगे आप यह प्लाज्मिड अवयव की पाचन को रोकता है, माना अवयव का मतलब होता है जो पाचन होता है शरीर के अंदर, उसका ये रोकने का कार्य करता है, इसलिए इसको अपक्षयी कहते हैं। एक उपक्षयी होता है, उपक्षयी हुआ अभिक्रिया होता है, या अपक्षयी हुआ होता है, उपक्षयी हुआ होता है जिसके द्वारा शरीर में पाचन होता है। लेकिन अपक्षयी का या अपक्षयी का है तो ये क्या करता है यार, ये ऐसा प्लाज्मिड होता है जो शरीर में अवयव के पाचन को रखता है। उसके बाद से आपका है वायरलेंस प्लाज्मिड। तो वायरलेंस प्लाज्मिड की जब भी बात करेगा तो यह वह प्लाज्मिड होता है जो जीवाणुओं को रोगकारक बना देता है।
मान समझो कि एक ऐसा प्लाज्मिड होता है, एक ऐसा जीन होता है कि जब उसके संपर्क में जीवाणु अगर आ गए तो जीवाणु के अंदर रोग उत्पन्न करने की क्षमता आ जाती है। तो इस तरीके से आज हम लोगों ने प्लाज्मिड पढ़ा और प्लाज्मिड के भाग पढ़ा। बस आज के लिए इतना, धन्यवाद।